जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Monit GTN 2.6 Tablet CR का उपयोग हृदय से संबंधित सीने में दर्द, एंजाइना के इलाज और रोकथाम के लिए किया जाता है। एंजाइना तब होता है जब हृदय की मांसपेशियों को पर्याप्त रक्त नहीं मिलता है। यह दवा रक्त वाहिकाओं को रिलैक्स और चौड़ी करके काम करती है ताकि खून दिल तक अधिक आसानी से प्रवाहित हो सके। Monit GTN 2.6 Tablet CR को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अवधि के अनुसार ही लिया जाना चाहिए। इसे खाने के साथ या उसके बिना लिया जा सकता है। अच्छा होगा कि रोज एक तय समय पर इसे लें। बताए गए Dose से अधिक न लें क्योंकि ऐसा करने से आपके शरीर पर नुकसानदायक असर हो सकता है। समय के साथ आप में इस दवा को सहन करने की शक्ति बढ़ जाती है, जिसका मतलब यह है कि वही खुराक कम प्रभावी हो जाती है। इसकी रोकथाम के लिए आपको वास्तव में विशिष्ट खुराक का शेड्यूल का पालन करना होगा। इस दवा का सबसे आम दुष्प्रभाव सिर दर्द है, जो कि गंभीर भी हो सकता है। इसमें फ्लूइड पीने और शराब से बचने से कभी-कभी मदद मिल जाती है। आप सिर में हल्केपन का अनुभव भी कर सकते हैं, जो आपके गिरने के जोखिम को बढ़ा सकता है। अन्य दुर्लभ साइड इफ़ेक्ट हैं, इनमें से कुछ गंभीर हैं। अपने आप को सुरक्षित रखने के लिए अपने डॉक्टर से पूछें और दवा के साथ आने वाले लीफलेट को पढ़ें। अगर आप अपने फेफड़ों पल्मोनरी हाइपरटेंशन में high blood pressure, erectile dysfunction के इलाज के लिए दवाएं ले रहे हैं, या अगर आपको अनीमिया या ग्लूकोमा, आंखों के अंदर दबाव में वृद्धि है, तो इस दवा का इस्तेमाल न करें। हमेशा अपने डॉक्टर को बताएं कि आपकी अन्य स्वास्थ्य परिस्थितियां क्या हैं और आप कौन सी अन्य दवाएं ले रहे हैं। यह दवा लेते हुए शराब न पीना बेहतर है क्योंकि इससे कुछ साइड इफ़ेक्ट बढ़ जाते हैं। अगर आपको चक्कर आ रहे हैं तो ड्राइविंग न करें। अगर आप गर्भवती हैं, गर्भधारण की योजना बना रही हैं या स्तनपान करवा रही हैं, तो इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर से पूछें। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।